दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्लेटफॉर्म AchieveCAPF पर। आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं पिछले 10 सालों के Subjectwise trend Analysis को। देखिए, इसको समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हो सकता है कि आपने अभी अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट की हो या फिर ऑलरेडी कर ली हो, बट कुछ सब्जेक्ट्स हैं जिनकी प्रायोरिटी आपको समझनी ज़रूरी है क्योंकि आपके पेपर में क्या सब्जेक्ट सबसे इम्पॉर्टेंट है ये जाने बगैर आपका SELECTION लेना, आपकी तैयारी करना आसान नहीं होगा। तो हम एक बार समझ लेते हैं कि पिछले 10 सालों में कौन से सब्जेक्ट्स सबसे ज़्यादा टॉप मोस्ट प्रायोरिटी में रहे थे, जिन्हें आपको सबसे पहले अभी तैयार करना शुरू कर लेना चाहिए, और कौन से सब्जेक्ट हैं जिन्हें कम समय देकर भी बात बन सकती है, और उन सब्जेक्ट्स को जो आप समय देने जा रहे थे उनका जो समय है आप वो कहीं और डाइवर्ट कर सकते हैं। ठीक है, एंड लास्ट में हम कंक्लूड करेंगे कि वो कौन से 3 सब्जेक्ट हैं जो मेजर पिलर हैं आपके CAPF की सक्सेस का। तो चलिए देखते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है वो है आपका साइंस। अब आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि पिछले 10 सालों में साइंस के जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है उनका जो ट्रेंड है वो हमेशा इंक्रीज ही हुआ है। पहले क्वेश्चन सिर्फ 13, 18, 15, 19, 20, सिर्फ 20 क्वेश्चंस के अराउंड क्वेश्चन पूछे जाते थे, बट अब 19 के बाद आप एक अलग ट्रेंड यहां पर नोटिस करेंगे कि जो क्वेश्चन है वो अराउंड 30 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। 2019 में आपसे 28 क्वेश्चन साइंस के आए, 2020 में 30 क्वेश्चन साइंस के पूछे गए थे, 2021 में 30 क्वेश्चन और 2022 में 25 क्वेश्चन। अब 2022 में 25 क्वेश्चंस पूछे गए हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि साइंस का ट्रेंड डिक्रीज हो गया है, ये ऊपर नीचे रहता है। बट समझिए इस बात को कि साइंस आपके CAPF के सभी सब्जेक्ट्स का सबसे टॉप मोस्ट सब्जेक्ट है, जिसको आपको सबसे पहले तैयार करना है और उसमें क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, इन सभी चीज़ों की जो बुक लिस्ट है वो हमने ऑलरेडी प्रोवाइड, प्रोवाइड करा दी है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप चाहें तो उस वीडियो के थ्रू सारे सब्जेक्ट, कौन-कौन सी बुक उसमें पढ़नी है, कौन से सब्जेक्ट को कैसे कवर करना है, वो सारी इन्फॉर्मेशन हमने वहाँ प्रोवाइड करा रखी है, आप वहाँ पर उसे देख सकते हैं। ठीक है, अब जो सेकंड सब्जेक्ट है आपका, नेक्स्ट सब्जेक्ट है हमारा Geography। उसमें आप देखेंगे अराउंड 20 क्वेश्चंस हमेशा हर साल यहाँ पर पूछे जा रहे हैं ऑन एन एवरेज। 2022 में आपसे 19 क्वेश्चन पूछे गए थे, उससे पहले 19 क्वेश्चन, उससे पहले 19 क्वेश्चन और 19 में आपसे 18 क्वेश्चन। तो नोटिस आप करेंगे कि यहाँ पर आपसे 20 क्वेश्चंस हमेशा Geography में पूछे जा रहे हैं। तो Geography को भी आपको साइंस के बाद सेकंड प्रायोरिटी देनी है। थर्ड नंबर पे हमारा है मैथ्स। अब मैथ्स में आपसे पिछले 3 सालों से सिर्फ 15 क्वेश्चंस और उससे पहले 3 सालों में आपसे 20 क्वेश्चन पूछे जा रहे थे। तो यहाँ पर भी चांसेस ऐसे रहते हैं कि मैथ्स में आपसे 15 से 20 के अराउंड क्वेश्चंस पूछे जाएं। ठीक है, तो ये हमारा मैथ्स।
पॉलिटी की अगर हम बात करें तो पॉलिटी बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होने वाला सब्जेक्ट है, जहां पर इस साल तो सबसे कम क्वेश्चन आपको देखने को मिले हैं। सिर्फ 11 क्वेश्चन पॉलिटी के 2022 में पूछे हैं। उससे पहले आपसे 14 क्वेश्चन पूछे गए थे, 2020 में 21 क्वेश्चन और फिर 2019 में 14 क्वेश्चन। तो नोटिस करेंगे आप कि अराउंड 15 क्वेश्चन ऐसे हैं जो पॉलिटी से पूछे जाते हैं, बट पॉलिटी इस बार सबसे कम क्वेश्चंस जो हैं पूछे गए थे, लेकिन फिर भी हमें पॉलिटी को अच्छे तरीके से प्रिपेयर करना है। उसके बाद है हिस्ट्री। हिस्ट्री में आप देखेंगे कि 2022 में आपसे 18 क्वेश्चन पूछे गए थे, 21 में आपसे 21 क्वेश्चन, 20 में आपसे 19, 19 में आपसे 19। तो यहाँ पर भी आप नोटिस करेंगे जिस तरीके से ज्योग्राफी में 20 क्वेश्चंस ऑन एन एवरेज पूछे जा रहे थे, हिस्ट्री में भी ऑन एन एवरेज आपके 20 क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं हर साल। अब जो सब्जेक्ट है इकोनॉमी, सबसे कम क्वेश्चंस अगर कहीं से पूछे जा रहे हैं तो वो है इकोनॉमी। तो हमारी जो प्रायोरिटी लिस्ट में इकोनॉमी सबसे नीचे रहेगा। और फिर हमारा आता है करंट अफेयर। करंट अफेयर में नंबर ऑफ क्वेश्चंस धीरे धीरे इंप्रूव हो रहे हैं। पहले आप नोटिस करेंगे कि 15 से 20 क्वेश्चंस आपसे करंट अफेयर में पूछे जाते थे, बट इस साल आपसे 26 करंट अफेयर्स पूछे गए थे। तो हमें करंट अफेयर को भी इस बार बहुत सीरियस तरीके से तैयार करना है। और ये तीन क्वेश्चन जो है मिसलेनियस के, ये आपके कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चंस इस बार काफ़ी टाइम बाद पूछे गए हैं। पहले कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चंस आते थे, बट 2022 में फिर से तीन क्वेश्चंस कंप्यूटर से रिलेटेड आए हैं, तो हम कंप्यूटर के क्वेश्चंस को भी रेडी करेंगे। तो ये आपका पूरा 10 साल का एक Subjectwise trend है। तो अब हमें इस टेबल से क्या कंक्लूड करना चाहिए? तो देखिए, पहली चीज़ हमारी जो सबसे बड़ी प्रायोरिटी रहेगी वो रहेगी साइंस के सब्जेक्ट को। हमें सबसे पहले साइंस का सब्जेक्ट तैयार करना है, क्योंकि आप देख रहे होंगे पिछले 10 सालों में अराउंड अभी जो मेजर ट्रेंड चेंज हुआ है साइंस में 30 क्वेश्चंस पूछना शुरू करा है। हालांकि 2022 में 25 क्वेश्चन पूछे हैं, बट फिर भी हमें साइंस को बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी देनी होगी, क्योंकि साइंस हमेशा से 30 क्वेश्चंस के आसपास पूछा गया है। ठीक है, अब सेकंड सब्जेक्ट क्या होगा? तो मुझे लगता है कि उसकी भी आपको सामने क्लियर पिक्चर दिख रही होगी कि सेकंड सब्जेक्ट हमारा ज्योग्राफी होना चाहिए, क्योंकि ज्योग्राफी भी 19-20 क्वेश्चंस उसके पूछे जा रहे हैं। बट आप कह सकते हैं कि सर हिस्ट्री क्यों नहीं लिया, क्योंकि हिस्ट्री भी तो 18-20 क्वेश्चन है। नहीं, हम ज्योग्राफी इसलिए लेंगे क्योंकि जब आप देखिए, आपको ये भी चीज़ ध्यान रखनी होगी, एक कॉस्ट बेनिफिट रेशियो वाला जो कॉन्सेप्ट है कि आप कितनी मेहनत में कितना आउटपुट निकाल पा रहे हैं। हिस्ट्री में बात यह है कि आप कितना भी पढ़ लीजिए, पेपर में उतना इनपुट रिफ्लेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि हिस्ट्री ऐसा अनप्रेडिक्टेबल सब्जेक्ट है कि वहां यह कहना मुश्किल है कि आपकी इस एनसीईआरटी से या उस एनसीईआरटी से क्वेश्चंस देखने को मिले। जबकि हम ज्योग्राफी में मोर देन 90% क्वेश्चंस ऐसे आते हैं जो हमारे डायरेक्ट एनसीईआरटी से पूछे जाते हैं। और इसका जो प्रूफ है, 2022 में ज्योग्राफी के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे, मैंने उसकी एक एनालिसिस वीडियो बनाई हुई है, जिसका लिंक आपको आई बटन में दिख रहा होगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाकर चेक कर सकते हैं।
तो सेकंड सब्जेक्ट हम हिस्ट्री ना लेकर ज्योग्राफी लेंगे, ठीक है। तो पहला हो गया साइंस, सेकंड हो गया ज्योग्राफी। अब बात आती है कि सर वो थर्ड सब्जेक्ट क्या होगा जो हमें चूज करना चाहिए। तो देखिए जनरली आप अभी तक क्या देखते आए होंगे, आप हो सकता है कि हिस्ट्री कर रहे होंगे, पॉलिटी कर रहे होंगे, बट अब यहां पर मेरा सजेशन रहेगा, इसे थोड़ा सा ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि यहां पर चीजें मैं थोड़ी अलग बात करूंगा और लॉजिक के साथ बात करूंगा। अकॉर्डिंग टू मी आपको थर्ड सब्जेक्ट ना ही हिस्ट्री लेना है ना ही पॉलिटी लेना है, आपको थर्ड सब्जेक्ट लेना है मैथ्स। इसका मतलब ये नहीं है कि पॉलिटी हिस्ट्री करना नहीं है, नहीं, बट सबसे पहले हमें मैथ्स लेना है। अब इसका रीजन क्या है, अब मैं यहां पर आपको कुछ चीज समझाने की कोशिश करूंगा। देखिए मैथ्स में आपके 15 क्वेश्चन 2022 में आए, पॉलिटी में 2022 में 11 क्वेश्चंस पूछे गए, वहीं हिस्ट्री में 18 क्वेश्चन पूछे गए। अब क्या रीजन है कि मैंने आपको हिस्ट्री ना लेकर मैथ्स पढ़ने के लिए बोला? देखिए अगर आप हिस्ट्री के 2022 के क्वेश्चंस को देखेंगे तो ऑन एन एवरेज आप में से ज्यादातर बच्चे अराउंड 9 से 12 क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो आप इजीली कर पाएंगे। बाकी क्वेश्चंस ऐसे हैं कि या तो हमने पढ़े नहीं है या फिर एक अदर सोर्स से आए हैं। तो 18 क्वेश्चंस में से आप 9 से 12 क्वेश्चंस हिस्ट्री में कर पाएंगे। और इतना करने के लिए आपने क्या कुछ नहीं किया, आपने थीम्स पढ़ी होगी, आपने ल्यूसेंट भी पढ़ी होगी, हो सकता है कुछ बच्चों ने तमिलनाडु की बुक पढ़ी हो, मॉडर्न के लिए स्पेक्ट्रम पढ़ी हो, इंट्रोडक्शन ऑफ फाइन आर्ट्स पढ़ी हो, और 2022 का ट्रेंड देखने के बाद मुझे लगता है कि बहुत सारे बच्चों ने अब नितिन सिंघानिया भी पढ़ना शुरू कर दिया होगा। तो अब आप यहां पर एक चीज नोटिस कीजिए कि सिर्फ 50% क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने के लिए आपने कितना कुछ पढ़ा, ठीक है। अब ये नहीं है कि इसे पढ़ना नहीं है, पढ़ना है, बट एक और चीज अभी मैं दिखाता हूं। पॉलिटी, पॉलिटी में 11 क्वेश्चंस पूछे गए थे और यही एक एवरेज रहता है 11 से 15 का पॉलिटी में। और आप अगर पॉलिटी क्वेश्चंस को देखेंगे तो वहां पर भी आप पाएंगे कि 7 से 8 क्वेश्चंस आप वहां पर करने के लिए कैपेबल थे, क्योंकि 2-3 क्वेश्चंस ऐसे थे वहां पर जो नहीं किए जा सकते थे उनकी टफनेस और उनकी डाइवर्सिटी को देखते हुए। बट वहीं मैं बात करूं मैथ्स की, मैथ्स में देखिए 15 क्वेश्चन आते हैं, बट ये 15 क्वेश्चन ऐसे हैं आप सिर्फ थोड़ा पढ़कर, सिर्फ थोड़ा पढ़कर यहां पर मिनिमम 10 और मैक्सिमम 13 क्वेश्चन सही करके आ सकते थे। और इसके लिए आपका सोर्स क्या रहेगा? अब देखिए हिस्ट्री में आपने इतना कुछ किया, पॉलिटी में आपने लक्ष्मीकांत जैसी इतनी बल्कि बुक पढ़ी, बट मैथ्स में इतना कुछ नहीं करना है। मैथ्स में आपको कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का सिर्फ बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, और जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपके CAPF में या CDS में या फिर आपके सीसेट में पूछे गए हैं, बस वो सारे अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं। आपका मैथ्स तैयार है।
बिल्कुल आपका मैथ्स तैयार है। तो अब आप यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि कॉस्ट बेनिफिट रेशियो किसका है, किसमें ज्यादा चांसेस हैं कि आप कम इनपुट के साथ ज्यादा आउटपुट लेकर आ सकते हैं। हिस्ट्री में आपने देखा इतना कुछ करने के बाद भी आप सिर्फ 9 क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं। पॉलिटी में भी अगर आप नोटिस करेंगे, देखिए ये सब चीजें आप जब ध्यान से एनालाइज करेंगे ना तब चीजों को पकड़ पाएंगे। मैंने कई सारे बच्चों से इन सब चीजों के बारे में बात की है, मैं इसीलिए ये सब बात आपसे कह पा रहा हूं। पॉलिटी में भी आप 7 से 8 क्वेश्चंस मैक्सिमम कर सकते हैं, जबकि मैथ्स में बहुत कम इनपुट पर इतना कुछ ना पढ़ने के बाद भी आप सिर्फ थोड़ा पढ़कर भी 10 से 13 क्वेश्चंस यहाँ अटेम्प्ट कर सकते हैं। और ये ऐसे हैं कि यहाँ एक्यूरेसी देखिए 100% होती है। मैथ्स ऐसा नहीं है कि मुझे शायद आता है शायद नहीं आता है। अगर मैथ्स में आपको आता है, आपका जो नंबर है, जो, अ, सॉल्यूशंस आ रहे हैं तो आंसर आपका ठीक होगा, नहीं तो नहीं होगा। तो यहाँ पर हमारी नेगेटिव मार्किंग की भी जो गुंजाइश है वो बहुत कम होती है। तो मेरा इस वीडियो बनाने का पर्पस आप समझ रहे होंगे। सबसे पहले मैं आपको वो ट्रेंड दिखाना चाहता था कि पिछले 10 साल का क्या ट्रेंड रहा है, और साथ ही साथ एक थर्ड सब्जेक्ट जो आप कंफ्यूज रहते हैं कि आप पॉलिटी पढ़ रहे हैं, हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, सब कुछ पढ़ लिया है, पर आप मैथ्स को बहुत इग्नोर करते हैं। तो मेरी यही कोशिश है कि आप मैथ्स में प्लीज फोकस कीजिए। ये तीसरा सब्जेक्ट है जो आपको इस एग्जाम में सक्सेस दिलाने में बहुत मेजर रोल प्ले करने वाला है, और उसके बाद आपको पॉलिटी हिस्ट्री तो करना ही है। बट ये तीन सब्जेक्ट हमने इसलिए चूज किए क्योंकि यहां पर आप देखेंगे कि आपका आधा पेपर, पूरा हाफ 50% पेपर सिर्फ यही तीन सब्जेक्ट कवर करते हैं। और अच्छी बात तो यह है कि इस 50% में आप 90% से भी ज्यादा मार्क्स कवर कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? क्योंकि ये तीनों सब्जेक्ट्स के जो क्वेश्चंस हैं वो डायरेक्ट आपके या तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस या फिर एनसीईआरटी से पूछे जाते हैं। तो यही मेरा इस वीडियो का फाइनली कंक्लूजन है कि आप साइंस, ज्योग्राफी, मैथ्स इन तीनों सब्जेक्ट्स को तो बहुत ही अच्छे से प्लीज रट लीजिएगा। मैथ्स को जनरली बच्चे इग्नोर करते हैं, तो अब मैं होप करता हूं कि आप मैथ्स को पढ़ेंगे और अपना सिलेक्शन और भी ज्यादा परफेक्ट करेंगे। और अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की चिंता है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हमें CAPF के तो मिल गए हैं, CDS, NDA के नहीं मिल रहे, तो चिंता ना कीजिए। हमारा एक प्रोग्राम है गेम चेंजर, यहाँ पर हम आपको subject wise, topic wise, chapter wise सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस प्रोवाइड कराते हैं। इसकी इंफॉर्मेशन के लिए हमारी टेलीग्राम आईडी, व्हाट्सएप नंबर पर आप कॉल या मैसेज कर कर इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। तो अब हम वीडियो को यहीं एंड करते हैं। उम्मीद है जो मैं मैसेज आप तक पहुंचाना चाह रहा था वो तीन सब्जेक्ट और पर्टिकुलरली मैथ्स की इंपॉर्टेंस, शायद आपको अब वो चीज़ समझ में आई होगी। और अगर आपको लगता है कि मेरी बात में थोड़ा भी लॉजिक है तो प्लीज़ अपना जो व्यू है वो कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें, ताकि अदर बच्चों को और आने वाले नए एस्पिरेंट्स को ये समझ में आए कि हमें कौन से सब्जेक्ट्स को सबसे पहले रेडी करना है। So thank you very much. अब हम मिलेंगे अपनी एक नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो में। जय हिंद।